Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो थोड़ी सी बातें ऐप को लेके कर लेते हैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले। कुछ कंफ्यूजन है बच्चों को जो मैं दूर कर दूं। पहला है कि सर ऐप में हमको एक्स्ट्रा क्या मिलने वाला है। तो देखो मैं बता दूं आपको, लेक्चर और नोट्स ये तो आपको यूट्यूब पे भी मिल रहे हैं, ऐप पे भी मिलेंगे। उसके अलावा जो आपकी मेन एग्जाम की प्रिपरेशन है, वन मार्क्स क्वेश्चन कैसे होंगे, टू मार्क्स क्वेश्चन कैसे आएंगे, थ्री मार्क्स कैसे आएंगे, फाइव मार्क्स कैसे आएंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, क्वेश्चंस होंगे और उनके आंसर्स भी आपको मिलेंगे, ठीक है, जल्दी मिलेंगे सारी चीजें। देन एमसीक्यू प्रैक्टिस की जो एग्जाम में प्रैक्टिस है, एक होता है कि आप यूट्यूब पे ऐसे मान लो कर दिया सामने कि हाँ ये क्वेश्चन ये आंसर है, उसमें मजा नहीं है बेटा। ऐप में जब क्वेश्चन आपके सामने रहेगा, आप खुद सोच करके उसका आंसर क्लिक करेंगे, वो आपके दिमाग में रह जाएगा। ये जो है तीन पार्ट एमसीक्यू वाला खास करके, ये जो पार्ट है इसमें आपकी एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन के हिसाब से भी रहेगा सब कुछ, यानी कि समझ रहे हैं आप, दोनों चीजें कंबाइंड रहेंगी इसके अंदर। आपके फिल इन द ब्लैंक्स भी आए थे, ठीक है, वन मार्क्स क्वेश्चन भी आए थे, जो कि ट्वेंटी नंबर का पार्ट है अब तुम्हारे डी फार्म फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के फाइनल एग्जाम का। तो ये दोनों चीजें रहेंगी। जल्द ही लाइव क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। मैंने पहले कहा था अगस्त में अभी थोड़ा सा काम है, ठीक है ना, तो जल्द ही क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और रूटीन टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। जिन बच्चों ने कोर्स सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है, बिल्कुल भी घबराए नहीं और बिल्कुल भी ये ना सोचे कि अभी क्या हो रहा है ये। जल्दी आप लोगों के बैच बना दिए जाएंगे और आपके लिए लाइव डाउट क्लासेस और रूटीन टेस्ट वगैरह जो सारी चीजें हैं ये आपको अवेलेबल स्टार्ट हो जाएंगी। ये सब चीजें जो हैं ये तो ऑलरेडी पड़ी हुई हैं कुछ, और कुछ जल्दी उसमें ऐड हो जाएंगी आपके ऐप में। अब दूसरा कंफ्यूजन है, सर ये ग्यारह सौ रुपए बहुत ज्यादा है। तो मैं बच्चों से कह रहा हूं, बच्चों ये पूरे साल के लिए है। किसके लिए है? पूरे साल के लिए, या फिर यूं कह लें हर एक बच्चा अलग-अलग स्टेट में है, कुछ बच्चों के पेपर आगे पीछे हो रहे हैं, तो उसमें अभी आपको एक डेट लिख के आ रही होगी ये कोर्स इस डेट को एक्सपायर हो जाएगा। उसके लिए बिल्कुल चिंता ना करें, जो जिस स्टेट के हैं उसके हिसाब से उनको कैटेगराइज कर लिया जाएगा। जिनके पेपर लेट होंगे उनके लिए वो एक्सपायरी डेट बढ़ा दी जाएगी, यानी कि कोर्स उस डेट पे एंड ना होकर के उनका जब फाइनल पेपर होगा उसके बाद ही हुआ उस महीने के एंड में जाकर के ये जो ऐप का जो कोर्स आप परचेस करेंगे वो एंड होगा। बात समझ में आ गई? कोर्स जिन लोगों को लगता है कि सर ग्यारह सौ अमाउंट बड़ा है तो उनको दो इंस्टॉलमेंट में कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, ये बात बताना भूल गया था मैं, ठीक है। साढ़े पांच सौ रुपए दो इंस्टॉलमेंट में तीन तीन महीने में आपको करने हैं। एक इंस्टॉलमेंट आप आज करते हैं तो आज से तीन महीने बाद आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। दूसरा, ऐप का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन में ही आपको इस लेक्चर के नोट्स भी मिलने वाले हैं। क्लियर है? उसके बाद भी अगर कोई दिक्कत है तो आप इस नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरीज को दूर करूँगा। ठीक है, क्लियर है। इसके अलावा कोई डाउट है मेरे ख्याल से अगर, तो डायरेक्ट कॉल करें मेरे को, बिल्कुल भी हिचकिचाए ना, मैं जो भी क्वेरी होगी आपकी दूर कर दूँगा। फिलहाल ये सारी क्वेरीज जो मैं अभी तक देख रहा था आ रही थी, तो उनको लेकर के मेरे को यहाँ पर ये लेक्चर में ऐड करना पड़ा। ठीक है, तो स्टार्ट करें फिर आज का लेक्चर। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हॉस्पिटल फार्मेसी, है ना, hospital and clinical pharmacy chapter number one, जिसमें हमने पहले लेक्चर में हॉस्पिटल के बारे में कुछ बातें जानी और समझी। और उस हॉस्पिटल के अंदर क्या होती है, एक फार्मेसी होती है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, हॉस्पिटल फार्मेसी कहते हैं। ठीक है, जिसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे इसकी definition, क्या scope है और National and internationalscenario क्या है इसका। ठीक है, तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग इसके definition से। तो क्या है definition ऑफ हॉस्पिटल फार्मेसी? तो क्या कह रहा है ये, the department within a hospital, एक ऐसा डिपार्टमेंट जो हॉस्पिटल के अंदर होता है, that prepare, जो बनाता है, कंपाउंड करेगा, है ना, प्रिपेयर करेगा, कंपाउंड करेगा, यानी कि दो तीन दवाओं को मिक्स करके एक नई दवा बनाना, स्टॉक करता है, स्टोर करेगा, एंड डिस्पेंस देगा इन पेशेंट मेडिकेशन। बच्चे देखो, इन पेशेंट कौन होते हैं, जो पेशेंट एडमिट है। आउट पेशेंट कौन होते हैं, जो पेशेंट रोज आ रहे हैं और जा रहे हैं। तो यहां कुछ बच्चों को, अ, प्रॉब्लम हो सकती है, एक होती है आईपीडी, एक होती है ओपीडी। आईपीडी होती है इन पेशेंट डे और ये क्या होता है, आउट पेशेंट, ठीक है ना, यहां पे डे लगा दो, ठीक है। तो इन पेशेंट, इन पेशेंट का मतलब समझ गए, जो लोग एडमिट हैं, ठीक है, under the supervision of professional pharmacist, ये सारे काम हो रहे होंगे किसकी निगरानी में, एक प्रोफेशनल फार्मासिस्ट की, नोन एज हॉस्पिटल फार्मेसी। इसको हम लोग क्या कहते हैं, हॉस्पिटल फार्मेसी कहते हैं। ठीक है, तो बड़ा सिंपल है, एक हॉस्पिटल के अंदर एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो दवाइयों को स्टॉक करना, देना, कंपाउंड करना, डिस्पेंस करना, ये सारे काम करेगा किसकी निगरानी में, एक प्रोफेशनल फार्मासिस्ट की निगरानी में। हॉस्पिटल फार्मेसी होगी, वेरी सिंपल। ठीक है, अब हॉस्पिटल फार्मेसी यूजली स्टॉक करता है, स्टॉक मतलब रखता है अपने पास, है ना, जो भंडार रखता है, लार्जर रेंज ऑफ मेडिकेशन, एक बड़ी रेंज ऑफ मेडिकेशन रखता है, including more specialised, specialised cancer वाली हो सकती है इस टाइप से, एंड इन्वेस्टिगेशनल मेडिकेशन, जिनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन चल रही है वो दवाइयां भी हो सकती हैं। Medicine that are being studied but have not yet been approved. अब इन्वेस्टिगेशनल मेडिकेशन क्या होती है, अगर फार्माकोलॉजी की मेरे लेक्चर पढ़ लिए हैं तो टर्म बड़े अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अभी तक अप्रूव नहीं हुए हैं ये। ठीक है, हॉस्पिटल फार्मेसी में also dispense over the counter, ये इनपेशेंट के साथ साथ ओवर द काउंटर वाले ड्रग्स भी देती है, and prescription medication to the out patient. अगर कोई आउट पेशेंट, पेशेंट वाला था बंदा, बाहर से आया, डॉक्टर ने देखा कि तुम्हें एडमिट होने की जरूरत नहीं है, केवल ये दवाइयां ले लो, वो पर्चा लेकर के यहाँ जाएगा, दवाई लेगा, घर चला जाएगा। तो आउट पेशेंट को भी दवाइयां देता है, इन पेशेंट के अंदर होता है, होता है ये। क्लियर है? तो ये definition है हॉस्पिटल फार्मेसी की में, हॉस्पिटल फार्मेसी की, और ये तीन चार पॉइंट इसमें तुम लोग इंक्लूड कर सकते हो। आओ देखें आगे, व्हाट हॉस्पिटल फार्मेसी डू, करती क्या है ये? अरे सर दवाइयां तो देती होगी, बिल्कुल दवाइयां देती है, बट फिर how it is different from community pharmacy. Clear हो गया? कुछ लोगों को था सर कम्युनिटी फार्मेसी गलत बोल दिया या कुछ और हो गया। भैया कम्युनिटी फार्मेसी हमारा जनरल भाषा में मेडिकल स्टोरी होते हैं, ठीक है, लेकिन वो हॉस्पिटल के अंदर नहीं होते हैं। कम्युनिटी, पूरी कम्युनिटी होती है, मोहल्ले के बाहर होगा, ठीक है। तो हॉस्पिटल फार्मेसी और कम्युनिटी फार्मेसी हम डिफरेंस देख लेते हैं क्या क्या है। तो हॉस्पिटल, यहाँ सारी बातें किसके लिए लिखी हुई हैं? हॉस्पिटल फार्मेसी के लिए लिखी हुई हैं, ठीक है, कम्युनिटी फार्मेसी के लिए नहीं लिखी हुई है। तो हॉस्पिटल फार्मेसी एक तरह से यहाँ पर कह सकते हैं हम लोग क्या क्या रोल है उसका, या हॉस्पिटल फार्मेसी क्या क्या काम करती है, फंक्शन में भी काउंट हो जाएगा ये। वर्क इन लार्ज हॉस्पिटल, ये बड़े से हॉस्पिटल के अंदर होती है, और इंस्टीट्यूशनल फार्मेसी बड़े से इंस्टीट्यूट हो सकता है, मेडिकल कॉलेज वगैरह। Frequently interact with prescribers and doctors, doctor और प्रिस्क्राइबर्स है ना, जो प्रिस्क्राइब करते हैं मेडिसिन को, उनके साथ लगातार ये टच में रहते हैं। मेंटेन मेडिकल रिकॉर्ड, पूरा पूरा मेडिकल रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे। Influence the selection of drug, कौन सा ड्रग सिलेक्ट करना है इसको प्रभावित करते हैं ना, इसकी नॉलेज भी होती है इनके पास। तो ये क्या करते हैं, लगातार डॉक्टर के टच में है, तो कौन सा सिलेक्शन ऑफ ड्रग बेटर है, बेस्ट है, उसको भी ये लोग अफेक्ट करते हैं, मतलब उसके ऊपर असर डालते हैं। डोजेज रेजिमेन, इनको अच्छी खासी नॉलेज होती है, तो कौन सी डोज प्रिफरेबल होती है, ठीक है, तो उसके ऊपर भी ये लोग फोकस कौन फार्म कर रहा है, hospital pharmacy. Monitor patient compliance, patient के कॉम्प्लियंस मतलब किस, कि, कोई दवा कितना आसानी से पेशेंट ले पा रहा है, ठीक है, कितना फ्रिक्वेंटली ले पा रहा है। एंड थेरापेटिक रिस्पॉन्स, दवाई देने के बाद उसका रिस्पॉन्स क्या है, वो भी रिकॉर्ड मेंटेन किया जा रहा है, ठीक है। क्या कम्युनिटी फार्मेसी में ऐसा होता है? वो तो पेशेंट आया दवा लेके घर चला गया, लेकिन यहाँ पर ये सब चीजें हो रही हैं, ठीक है। And to recognise and report adverse drug reaction, अगर कोई रिएक्शन दवा कर गई है भाई, क्योंकि वहाँ तो पेशेंट एडमिट हो रखा है ना, तो सारे काम कर सकते हैं हम लोग इजीली। लेकिन कम्युनिटी फार्मेसी में क्या होता है, इंसान आता है, पर्चा देता है, मेडिकल से दवाई लेके घर चला जाता है, तो वहाँ पे सारे काम पॉसिबल नहीं है। Serve as a member of policy making committee, policy making जो पॉलिसीज बनती हैं उसके मेंबर होते हैं, ठीक है ना, कैसे क्या रहेगा, खासकर दवाइयों को लेकर जो पॉलिसी बनती है, including those concern with drug selection, खासकर कि वो पॉलिसी जिनका ताल्लुकात जो कंसर्न रखती हैं ड्रग के सिलेक्शन से। द यूज ऑफ एंटीबायोटिक, खास करके एंटीबायोटिक का यूज, फार्माकोलॉजी वाले लेक्चर में बता चुका हूं कि किस तरह एंटीबायोटिक का मिसयूज किया जा रहा है। एंड हॉस्पिटल इन्फेक्शंस, हॉस्पिटल में अगर कोई इन्फेक्शन वगैरह फैलने के चांस होते हैं, उनसे रिलेटेड कोई चीजें होती हैं। ड्रग एंड थेरेपेटिक कमेटी, हाँ कमेटी कौन सी है, drug and therapeutic committee, and thereby जिसके द्वारा influence the preparation and composition of an essential drug list और फॉर्मुलरी। अब क्योंकि ये कमेटी के मेंबर हैं तो सारी बातें अपनी रखेंगे, तो उसके हिसाब से कौन सी दवाइयां जरूरी हैं, कौन सा फॉर्मुलेशन के अंदर हमें अपनी दवाइयों को रखना है, जो है नेशनल फॉर्मुलरी टाइप का रहता है, तो हर हॉस्पिटल की एक अपनी फॉर्मुलरी होती है। ये सारी बातें करी हैं फार्माकोलॉजी में, पता है।
ठीक है, मैंने कहा था ना वो चीजें सब बेकार नहीं है बेटा। कुछ लोगों को लग रहा था कि सर मैं एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूँ, एक्स्ट्रा नहीं है कुछ भी, ठीक है, हर चीज कहीं ना कहीं इस्तेमाल होगी तुम्हारी। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। एजुकेट अदर हेल्थ प्रोफेशनल, जो अदर हेल्थ प्रोफेशनल होते हैं उनको एजुकेट करने का भी काम होता है about the rational use of drug. अब रैशनल यूज ऑफ ड्रग के ऊपर पूरा पूरा टॉपिक कर रखा हमने, है ना, तार्किक ड्रग का एक तार्किक लॉजिकल यूज करना है ड्रग का हमको। Participates in studies to determine the beneficial और एडवर्स इफेक्ट ऑफ ड्रग. Participate करना है स्टडीज में टू डिटरमाइन द बेनिफिशियल, कि ड्रग के कौन से अच्छे इफेक्ट है, कौन से एडवर्स इफेक्ट है। And involve in the analysis of drug in body fluid. Body fluid में जाकर के ड्रग क्या अपना रोल प्ले कर रहा है उसमें भी ये लोग क्या करते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। प्रोक्योरमेंट, ये तो काम है ही, दवाइयों को प्रोक्योर मतलब लाना, और इन्वेंट्री मैनेजमेंट, पूरी दवाइयों का देख रेख करना, कोई दवा कम तो नहीं पड़ रही है, मतलब पूरी दवाइयों को कौन सी दवाइयां कम है उनको प्रोक्योर किया, लाया, फिर पूरा मैनेज किया, तो दवाइयां कहाँ रखनी है, कैसे रखनी है, कब देनी है, क्या वगैरह वगैरह, मतलब पूरा वहां पे दवाइयां कम नहीं पड़नी चाहिए। कोई दवाई मान लो दस, दस यूनिट रह गई है और पर डे की खपत पांच है, तो खटाक से उसका ऑर्डर लगेगा कि हाँ भाई ले आओ फटाफट, ये पांच यूनिट रोज निकल जाती हैं, कल खत्म हो जाएंगी दवाइयां। तो ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट ऑफ ड्रग है। Planning and implementation of clinical trials, अगर क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं तो वो भी, उसमें भी ये लोग क्या करते हैं, अपना रोल प्ले करते हैं। कौन? हॉस्पिटल की फार्मेसी। बात समझ में आ रही है? तो हॉस्पिटल फार्मेसी ये सारे काम करती है, अब तुम लोग देख सकते हो। अब एक ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट और ये तो कम्युनिटी फार्मेसी हो सकता है, लेकिन काफी सारी चीजें हैं जो कम्युनिटी फार्मेसी में नहीं होती हैं। क्लियर है? आगे आते हैं, scope, scope of hospital pharmacy. अब scope से हम लोग देख सकते हैं, scope का मैं पहले ही बता चुका हूं, scope का मतलब कहां क्या होता है, जहां पर कोई चीज एक्ट हो रही हो, जहां पर किसी चीज का इस्तेमाल हो रहा हो या जिसकी वजह से कोई काम हो रहा हो। तो हॉस्पिटल फार्मेसी की वजह से जो जो काम हो रहे हैं वो हर जगह उसका क्या बनेगा, scope बनेगा। अब दो द टेक्स्ट इज सेम, कह रहा है कि बात लिखा, लिखाई में तो सेम है, हॉस्पिटल एंड कम्युनिटी फार्मेसी देखा जाए तो दोनों फार्मेसी है, लिखावट में तो सेम दिख रहा है, but in actual practice both differ in a lot. Actual practice में दोनों क्या बहुत ज्यादा अलग है। अब इसी वजह से ये चीज तुमको समझ में आएगी, ये scope देख रहे हो, ये ये सारी बातें इसकी कहीं ना कहीं scope के अंदर भी काउंट होंगी। काफी सारे क्लिनिकल ट्रायल्स में, ठीक है, पॉलिसी मेकिंग में, ये सब क्या है इसका scope में आएगा करके, ठीक है, बहुत सारी बातें इसके अंदर इंक्लूड होंगी, लेकिन थोड़ी सी बातें मैंने यहाँ कुछ अलग लिखी है, आओ देखें उसको जरा देखते हैं। Community pharmacy deals with mass health in general, whereas hospital pharmacy is limited scope. Community pharmacy एक बीच आपका रोड पर है, पूरा मोहल्ला आकर या कहीं से भी आकर कोई आपसे इंटरेक्ट कर सकता है, लेकिन हॉस्पिटल फार्मेसी क्या है, केवल जो हॉस्पिटल के अंदर पेशेंट है वही लोग उससे इंटरेक्ट में रहते हैं, ठीक है, या आउट पेशेंट जो वहां पे आते हैं, but does not include the mass, पूरा पूरा मोहल्ला या पूरा पूरा शहर वहां पे इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है ना। ओके, आगे आते हैं, community pharmacy include various pharmacy services providing to community. Community pharmacy के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं कि वो काफी सारी सर्विसेज जो सोसाइटी को दी जाती हैं उसमें इन्वॉल्व होती है, सच एज Through a medical and communication community pharmacy. क्या हो गया? Community pharmacy include various pharmacy service providing to a community in many terms such as through a medical और कम्युनिटी फार्मेसी और setting up drug distribution centre, Jan Aushadhi Kendra. किस तरीके से मतलब कम्युनिटी फार्मेसी किस तरीके से अपनी सर्विस प्रोवाइड करवा रही है, तो ऑब्वियसली बात है हम लोग मेडिकल स्टोर नहीं बोलते हैं, तो उसमें क्या हो जाएगा, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर ड्रग को देना, जन औषधि केंद्र है, फार्मेसी वैक्सीनाइजेशन है, ये गलत लिख दिया है, फार्मेसी वैक्सीनाइजेशन प्रोग्राम है ये, ठीक है, फार्मेसी वैक्सीनाइजेशन प्रोग्राम्स हैं, ड्रग एजुकेशन प्रोग्राम हो सकते हैं उनके, provide free drugs on doctors prescription, doctor के प्रिस्क्रिप्शन में ड्रग फ्री दे सकते हैं, conducting health checkup, health checkup करा सकते हैं कम्युनिटी की, in community, providing health care campaigning through corporate social responsibility जो करवाते हैं कॉर्पोरेट वाले लोग, forum of a pharma company, कुछ फार्मा कंपनी वाले भी अपना जगह जगह एक तरह से ना टेंट सा लगा करके उसमें कम्युनिटी में आकर के हेल्थ से रिलेटेड कुछ समस्याएँ होती हैं जिनको वो लोग अपना प्रचार के तौर पर बताते हैं, समझाते हैं। But hospital pharmacy is up to providing service to in in patient and out patient only, ठीक है। ये तो यहाँ पे देखो ये कहानी समझ में आ रही है। Scope ऑफ hospital pharmacy में ये बात बताई गई है कि कम्युनिटी फार्मेसी क्या करती है, और यहां से बात समझ में आती है कि hospital Pharmacy सिर्फ इन पेशेंट और आउट पेशेंट के लिए ही सीमित है। तो ये बात हमें क्लियर हो रही है कि कम्युनिटी फार्मेसी एक पूरी कम्युनिटी में क्या क्या हेल्थ चेकअप वगैरह जो रहता है उसमें अपना काम या योगदान दे सकती है, ठीक है। लेकिन जो hospital Pharmacy रहेगी वो केवल इन पेशेंट और आउट पेशेंट के लिए ही होती है। तो scope की बात करें तो मैंने जैसे बताया ऊपर की बहुत सारी लाइनें जो scope में आएंगी। Okay, there are very broad scope of hospital pharmacy. देखो यहाँ पे वही सारी बातें शॉर्ट टर्म में मैंने लिख दी हैं, जो ऊपर की जो यहां पर ये सारी बातें हैं ना, यही सारी बातें कि ये क्या करती है। मैंने कहा ना जहां जो काम करेगी वही scope बन जाता है। तो drug information and their action, देखो उसमें वो इंक्लूड था, ड्रग का सिलेक्शन उसमें इंक्लूड था जो फार्मेसी क्या करती है, patient counselling, drug evolution and monitoring उसमें इंक्लूड था, ड्रग यूटिलाइजेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ये तो काम है ही है, डिजीज स्टेट मैनेजमेंट, डिजीज को मैनेजमेंट करना, मेडिकेशन थेरेपी मैनेजमेंट, ठीक है ना, formal education and training programme, training programme और फॉर्मल एजुकेशन। तो ये सारे scope है किसका, hospital Pharmacy का। तो या फिर हम यूं कह सकते हैं कि अगर वो याद ना हो तो ये सारी चीजें याद कर लो, ये सारा किसमें आ जाएगा, scope में आ जाएगा। तो hospital Pharmacy क्या करती है, मैंने कहा ना जहां पर कोई चीज एक्ट करती है, अगर तुमने मेरे फार्माकोलॉजी के लेक्चर देखे तो scope का मतलब बहुत अच्छे से पता चल गया होगा। तो ये सारा इसका scope में भी काउंट होगा। क्लियर है, बता दिया मैंने, ठीक है। अब इसमें तुम चाहो तो यहां पर जैसे मैं हमेशा कहता हूं, क्या कहता हूं कि बिल्कुल ही लकीर का फकीर मत बन जाया करो, ठीक है। अब तो खैर समझदार हो गए हो, सेकेंड ईयर में आ गए हो, ठीक है। तो कुछ चीजें हैं जो मैं समझाने के लिए होती है, कुछ चीजें अपने खुद भी काट सकते हो कि अच्छा सर ने ऐसे बोल दिया, नोट्स तुम्हारे सामने होते हैं, फटाफट उसमें एडिट कर लिया। आगे आते हैं National and international Scenario. क्या है ये नेशनल और इंटरनेशनल Scenario? आखिर hospital Pharmacy का Scenario क्या चल रहा है? Scenario होता है ना कि आजकल क्या है उसका, क्या एक तरह scope भी आ जाता है उसके अंदर, प्रेजेंट टाइम पे सीन क्या चल रहा है उसका, है ना। जैसे कि हम लोग कहेंगे कि जैसे कोई बड़ा फिल्म स्टार है, किसी टाइम पे बहुत चला कि आज के टाइम पे यार नहीं चल रहा वो, तो आज का Scenario क्या है, नेशनल कह लो इंटरनेशनल कह लो, दोनों का सेम ही है लगभग। तो कह रहा है द कन्वेंशनल रोल, जो पुराना कन्वेंशनल मतलब जो ट्रेडिशनल रोल था फार्मासिस्ट का, is to manufacture and supply medicinal product. Main चीज क्या था, दवाइयों को बनाना और सप्लाई करना, ठीक है, फार्मासिस्ट का। रिसेंटली, लेकिन जल्दी में ही, अभी जो अभी हाल ही की बात करें, हाल में तो ये नहीं एक दो दिन, कुछ सालों की बात करें पीछे, देयर इज सिग्निफिकेंट चेंज, एक जबरदस्त चेंज आया है in the pharmacy profession in terms of professional services due to increase in complexity range of medicine and poor compliance have shifted the focus of pharmacist towards the patient center approach. अब हुआ क्या, हाल ही में हुआ क्या, एक जबरदस्त चेंज आया। क्यों आया ये change? Uh, due to increase in complexity range of medicine. Medicine की रेंज बहुत बढ़ गई, समझ में नहीं आ रहा, डॉक्टर्स को भी नहीं आ रहा, लोगों को भी समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी ले लें। एक कहता है यार ये अच्छी है, एक कह रहा है भैया ऊपर नाम अलग है, अंदर यही चीज सेम है। ये सब बातें हम लोग कर चुके हैं कहाँ, फार्माकोलॉजी में, जेनरिक और पेटेंट दवाइयों के बारे में बात जान करके। तो इतनी ज्यादा रेंज आ गई है दवाइयों की, सब कंफ्यूज है। पुअर कॉम्प्लायंस है और पेशेंट का है पुअर कॉम्प्लायंस। अब पेशेंट भी क्या है कि दवाइयों में उसका कई बार विश्वास उठ जाता है कि यार खा रहे हैं, कोई कह रहा है अच्छी है, कोई कह रहा है खराब है। तो poor compliance have shifted the focus of pharmacist toward patient centre. यहां से हुआ क्या कि केवल दवाई मत दो, यहां से आप पेशेंट के ऊपर आपको अपना फोकस भी करना है। इस अप्रोच की तरफ आजकल फार्मासिस्ट बढ़ रहे हैं। This situation has made pharmacy discipline to be recognized as an equally important profession. इस सिचुएशन ने, ये जो सिचुएशन क्रिएट हो गई आज के टाइम पर कि अब वो फोकस हो गई है कहां, पेशेंट को लेकर के, इसकी वजह से आज हम लोग रिकॉग्नाइज हो रहे हैं, जाने जा रहे हैं एज इक्वली इंपॉर्टेंट, हमारी इंपॉर्टेंस बढ़ रही है in the multi disciplinary team. एक टीम होती है, इसमें पैथोलॉजिस्ट है, फार्मासिस्ट है, डॉक्टर्स हैं, ठीक है, जो एक टीम है for the provision of health care. तो एक हेल्थ केयर सिस्टम में हम लोगों का एक पोजीशन, एक हम लोग रिकॉग्नाइज, एक हमारी पहचान बढ़ती जा रही है। बात समझ में आ रही है? अमेरिका वगैरह में चले जाओ तो फार्मासिस्ट का बहुत जबरदस्त रोल है, उनकी अच्छी खासी पहचान है। डेवलपिंग कंट्री में थोड़ी सी दिक्कत है, वहां पे अभी तक क्या है, इसमें लाइनें आने वाली हैं, वहां पे थोड़ी सी फार्मासिस्ट को इतनी वैल्यू नहीं दी जाती है। आओ देखिए, the pharmacy profession is still lagging, lagging मतलब पिछड़ रहा है, behind in developing country. Developing country में थोड़ी दिक्कत है, वहां पे फार्मासिस्ट को कुछ समझते नहीं है as compared with developed country in a way that the pharmacy professionals have never been considered as a part. क्यों इन अ वे कह रहा है, इस क्यों समझा, ऐसा क्यों पिछड़ रहा है, क्योंकि हम लोग समझते क्या है कि pharmacy professional never been considered as a part of health care team. Pharmacist को कभी हेल्थ केयर टीम का मेंबर नहीं समझा। तुम्हारा काम क्या है, तुम तो दवाइयां बांट दो जाकर के, पढ़ना ही तो है, मतलब एक थिंकिंग क्या है, दवाई पढ़ के देनी तो है। ये तो एक पढ़ा लिखा इंसान बिना फार्मासिस्ट पढ़ा हुआ भी कर लेगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये सब चीजें जो हैं इसलिए डेवलपिंग कंट्री में अपने आसपास का देख ही रहे होगे तुम लोग, अपनी जो डेवलपिंग कंट्री से हैं हम लोग की क्या हालचाल चल रहा है हमारा, ठीक है। तो in a way that the pharmacy professionals have never been considered, कभी उन्हें कंसीडर ही नहीं किया गया as a part of health care team, उन्हें हेल्थ केयर टीम का कभी समझा ही नहीं गया। नाइदर बाय द कम्युनिटी, ना तो कम्युनिटी का, कम्युनिटी कहते हैं कि अरे तुम कंपाउंडर हो, दवाइयां देते हो, nor by the health care providers, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स होते हैं, ठीक है, जो हेल्थ केयर प्रोवाइड करवा रहे हैं वो भी उनको समझ रहे हो ना, उतना नहीं समझ रहे। ये दिक्कत है किन में, डेवलपिंग कंट्रीज में, ठीक है। आगे आते हैं। In a recent study in UK researchers, है ना, यूके में एक रिसर्च हुई जिसमें पाया गया most of the pharmacist were involved in advising the doctor and educating the patient. Pharmacist बड़ा हो गया डॉक्टर से, वो एडवाइस कर रहा है किसको, डॉक्टर को, एजुकेट कर रहा है किसको, पेशेंट को, किसके बारे में, दवाइयों से लेकर के, अरे हर बहुत सारी चीजों को लेकर के, ठीक है। अब आगे आते हैं एंड, आ गया, ठीक है। Pharmacist in developed country have shown zeal, zeal मतलब एक उत्साह दिखाता है इन अपग्रेडिंग देयर नॉलेज, है ना, वो उत्साह दिखाता है कि उसकी जो नई नई चीजें आती आती है उनको गेन करना है, कि अच्छा समझना, उसमें उसका उत्साहित रहता है कि मेरे को नई चीजें समझनी है। And have refined their professional skills, और अपने प्रोफेशनल को रिफाइंड मतलब वापस से अगर कोई चीज पिछड़ रही है, कोई चीज नहीं आ गई मार्केट में, तो उसको वापस गेन करता है, रिफाइन कर रहा है अपनी क्षमता को। To meet the health care demand, जिससे कि जो नई नई प्रॉब्लम आएंगी या नए नए केस आएंगे उससे वो क्या कर सके, रूबरू हो सके, ऐसा ना हो कि नया केस आ गया उसको उसके बारे में पता ही नहीं है। And this has position them in a suitable place in the health care system, और इस वजह से डेवलप्ड कंट्री में उनकी जो एक पोजीशन है वो काफी अच्छी है, ठीक है। In countries like UK pharmacist were also given the prescribing right for certain disease. UK जैसी कंट्री में फार्मासिस्ट को कुछ प्रिस्क्राइबिंग दवाओं को लिखने के भी राइट दिए गए हैं कुछ खास डिजीज के केस में, फॉर सर्टन डिजीज, कुछ खास डिजीज के केस में उनको दवाइयां लिखने के अधिकार दिए गए हैं। A good pharmacy practice guideline developed. अब देखो यहाँ पे इसका जिक्र क्यों हुआ, गुड फार्मेसी प्रैक्टिस मैं डिस्कस कर चुका हूं, अगर मेरे लेक्चर देख चुके हो, डेवलप्ड बाय द एफआईपी, है ना, and subsequently adopted by the World Health Organization, उसने भी गुड फार्मेसी प्रैक्टिस को अपनाया। State that pharmacist first concern should be the welfare of the patient. उसने कहा दवाइयां बांटना नहीं तुम्हारा काम है, तुम्हारा पहला काम होना चाहिए कि पेशेंट का भला हो, ठीक है, बात समझ में आ रही है। इन डेवलपिंग कंट्री, आ जाओ भैया developing country, there are opportunities for pharmacist to become more involve with patient care. यहां अपॉर्चुनिटी है, हाउएवर देयर आर डिफिकल्टीज, बट यहां कुछ दिक्कतें हैं विद आइडेंटिफाइंग देयर रोल। यहां पे उनका जो रोल है ना वो समझने में लोगों को दिक्कत है कि क्या क्या है करके।
रोल, भाई फार्मासिस्ट हो तो एक दिमाग में सेटअप है कि तुम्हें दवाइयां देनी है, बस उससे ज्यादा कोई काम नहीं है। And responsibility and having those recognised by, ठीक है, उनको जो रोल है ना, जैसे ऊपर डेवलप, डेवलप कंट्री में है, ये इस तरह से रोल उनको समझने में यहाँ पे डेवलपिंग कंट्री में दिक्कतें आ रही हैं। क्यों? देखो, आ, किस, अच्छा, ना तो वो खुद अपने आप को समझ पा रहे हैं, ना जो recognise by hospital administration, government and patient. Even patient या हॉस्पिटल का जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है या गवर्नमेंट होता है, वो भी उनके रोल को प्रॉपरली आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही है। कहां पर? डेवलपिंग कंट्री में। तो कुछ दिक्कतें हैं, ठीक है। आगे आते हैं। In many parts of the world pharmacist have played significant role in provisions of pharmaceutical care service, ठीक है ना। फार्मास्यूटिकल केयर मतलब सीधी बात वही आ गई कि पेशेंट्स का ध्यान रखना है, कई सारी डेवलप कंट्री में हमारा ये चल रहा है करके। अब in addition it is also widely believed that pharmacist can make a great contribution to the provision of the primary health care. Pharmacist ये माना जाता है that pharmacist can make a great contribution, अपना कंट्रीब्यूशन योगदान दे सकता है provision of primary health care specially in developing country. Primary health care जैसे मैंने बताया, जैसे अपने जो गली मोहल्लों में क्लिनिक्स वगैरह होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। Many researchers have found that in developing country prescribers are in favour. जो डेवलपिंग कंट्री है वहां प्रिस्क्राइबर है, जो दवाइयां लिखने वाले हैं डॉक्टर्स वगैरह, वो फेवर में है of the new extended role. Extended role मतलब दवाई देने के अलावा जो और रोल बढ़ रहा है, of practising pharmacist as patient counsellor. वो कह रहे हैं कि भाई अच्छा क्यों चाहिए कि फार्मासिस्ट को एक पेशेंट काउंसलर भी होना है। अब एक पेशेंट गया डॉक्टर के पास, उसने सब कुछ एनालाइज करके दवाइयां लिख दी। अब डॉक्टर के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो बार-बार पेशेंट को कोई दिक्कतें आ रही हैं तो बार-बार उसको आकर के पेशेंट उससे मिले, तो ये सब चीजें नहीं हो पाती। लेकिन फार्मासिस्ट अवेलेबल है ऑल टाइम, तो उसको एज ए पेशेंट काउंसलर के लिए वो लोग राजी हैं। एंड ड्रग इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर, और क्या करे वो ड्रग की इंफॉर्मेशन दे। अब उसमें क्या है, काफी ज्यादा नॉलेज है उसको, थोड़ी बहुत कभी दिक्कत है तो फोन कर लेगा डॉक्टर को, पूछ लेगा कि हाँ ऐसा ऐसा है करके। तो कहीं ना कहीं अच्छा फार्मासिस्ट को एक हम लोग मान के चलते हैं किसी और चीज की नॉलेज हो ना हो, ठीक है ना, लेकिन दवाइयों के नॉलेज का बादशाह है वो, बात समझ में आ रही ना। तो दवाइयों के नॉलेज के मामले में तो उसको पछाड़ना मुश्किल है अगर कायदे का कोई फार्मासिस्ट है तो, ठीक है। तो इसीलिए ड्रग इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर और पेशेंट काउंसलर वो बन सकता है। ये डेवलपिंग कंट्री में प्रिस्क्राइबर मानने को राजी हैं और चीजें इस पर काम चल रही हैं। आगे आते हैं द रोल ऑफ, अच्छा यहां पर ये खत्म हो गया, ठीक है। आगे आते हैं the role of hospital pharmacist in the new global scenario. अगर एक हॉस्पिटल का जो फार्मासिस्ट है नए ग्लोबल सिनेरियो में वो क्या-क्या काम कर सकता है, यानी कि जो काम हॉस्पिटल का फार्मासिस्ट करेगा वही काम यहां पर हम लिख सकते हैं हॉस्पिटल फार्मासिस्ट या रोल ऑफ हॉस्पिटल, यहां पे कर देना फार्मेसी, एक ही बात है, in the new global scenario. आओ देखें जरा, पॉलिसी मेकर हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। It is fact that about 30 से 35% of the national health budget of the country is spent on medicine. लगभग 30 से 35% बजट दवाइयों में खर्च हो जाता है कंट्री का। Despite this fact, a regular supply of quality medicine can not be uniformly achieved. इसके बावजूद, डिस्पाइट दिस फैक्ट, इसके बावजूद a regular supply of quality medicine, एक क्वालिटी मेडिसिन की regular supply can not be uniformly, एक तार नहीं हो पाती, कभी ज्यादा कहीं कम, कभी सप्लाई नहीं हो पा रही है, ये चीज हो ही नहीं पा रही है इतना बजट होने के बाद भी। अब ऐसा क्यों है, कुछ बातें यहां लिखी मैंने। Being a part of pharmacy and therapeutic committee, pharmacist could contribute in framing the antibiotic policy of the hospital. अब दूसरी समस्या क्या है, एंटीबायोटिक की समस्या आती है, लोग सही से इस्तेमाल नहीं कर रहे, इसको लेकर भी मैं फार्माकोलॉजी में डिस्कस कर चुका हूं, तो वहां पे भी ये अपना रोल प्ले कर सकते हैं। Antibiotic use is now well debated issue, है ना, ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि एंटीबायोटिक आजकल क्या है, एक डिबेट का इशू बन गया कि भैया हर चीज के लिए एंटीबायोटिक क्यों, क्यों, क्योंकि जो जितनी भी डिजीज पैदा करने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो सब क्या होते जा रहे हैं, रेजिस्टेंट होते जा रहे हैं। Inappropriate use of latest antibiotic is leading to large scale antibiotic resistance. Inappropriate अगर सही से इस्तेमाल नहीं करोगे लेटेस्ट एंटीबायोटिक का तो लार्ज स्केल एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पैदा हो रही है, ठीक है, रिजल्टिंग इन कॉस्ट, कॉस्ट एस्केलेशन। अब कोई डिजीज एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो गई है तो जाहिर सी बात है अगली एंटीबायोटिक दी जाएगी जो और भी ज्यादा कॉस्टली होगी, लंबे समय तक और ट्रीटमेंट चलेगा वो भी कॉस्टली हो जाएगा। एस्केलेशन मतलब बढ़ जाता है, ठीक है, कॉस्ट बढ़ जाएगा, as well as compromise efficiency of treatment. Treatment भी कॉम्प्रोमाइज हो जाता है कि यार सही नहीं हो रहा है, ठीक है, दवा उतनी अच्छी इफेक्टिव नहीं हो रही है। तो एंटीबायोटिक कहीं ना कहीं हमें बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करनी चाहिए, हर बार हर चीज के लिए एंटीबायोटिक का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, या एक सही एंटीबायोटिक का इस्तेमाल होना चाहिए जिससे कि कोई और एंटीबायोटिक, मतलब ऐसा ना हो कि देना कुछ और चीज है दे कुछ और दिया है। तो ये सब एंटीबायोटिक को लेकर भी हम लोग डिस्कशन कहाँ कर चुके हैं, फार्माकोलॉजी वाले चैप्टर्स में कर चुके हैं। Therefore there is an urgent need to frame drug policy, इसीलिए हमें ड्रग पॉलिसी बनाने की जरूरत है, सो that safer drug, जिससे कि safer drugs reach the patient, patient के पास पहुंचे in their times of need, जब उनको जरूरत है तो उस टाइम पे जो ड्रग है सेफ है वो उसके पास पहुंच जाए, ठीक है। It should be done keeping the following objective in mind. जो पॉलिसी मेकिंग है वो करनी चाहिए ये सब चीजें सोचते हुए। Availability of safe and effective drug at all the hospital and health care facility, ठीक है, इफेक्टिव ड्रग हर जगह मौजूद हो। A good quality control and assurance system and an updated inventory as well as logistic system to be put in a place. तो यहाँ थोड़ी सी, अ, लैंग्वेज, अ, घुमा दी है, कहना कुछ नहीं चाह रहा है, वो कह रहा है the good quality control and assurance system, एक सिस्टम एकदम अच्छी क्वालिटी का और सुनिश्चित होना चाहिए। दैट अपडेटेड इन्वेंट्री, इन्वेंट्री हमेशा अपडेट होती रहनी चाहिए, कोई चीज कमी ना पड़ जाए, as well as logistic system है, जो दवाइयों की सप्लाई का, आ, आना जाना रहता है, to be put in place, उस प्लेस में दवाइयों का जो लॉजिस्टिक सिस्टम है, इन्वेंट्री है, वो सब कुछ क्या होता है बाकायदा बढ़िया होना चाहिए। ओवरऑल इस लाइन का मतलब ये है। Improve procurement, storage and distribution of drug, ठीक है ना, इंप्रूव हो जाता है procurement, storage and distribution of drug.
जो ड्रग का लाना, स्टोर करना, डिस्ट्रीब्यूशन, ये क्या होता है, इंप्रूव हो जाएगा। रैशनल प्रिस्क्राइबिंग ऑफ मेडिसिन ये इंप्रूव हो जाएगी। प्रिस्क्राइबिंग मतलब ये चीज ध्यान में रख के काम करना है। प्रिस्क्राइबिंग बाय जेनरिक नेम्स, हमें जेनरिक नेम से प्रिस्क्राइब करना है। Strengthening of health education programme, health education programme को प्रमोट करना है। Research on all aspect of drug use, ठीक है ना, इन सब बातों को इस्तेमाल में करते हुए हमें पॉलिसी को बनाना है। क्लियर है? Now next concept is propagating the concept of essential drug and rational use of drug. Propagating मतलब फैलाना, प्रचार करना। जो हॉस्पिटल फार्मासिस्ट है या हॉस्पिटल फार्मेसी है वो इसेंशियल ड्रग और रैशनल यूज ऑफ ड्रग का क्या कर सकती है, प्रचार कर सकती है, क्योंकि वो वहाँ पे जो डॉक्टर्स अवेलेबल हैं वो लगातार क्या है, टच में है। ठीक है। In order to maintain an efficient health care system, एक अच्छा हेल्थ केयर सिस्टम को मेंटेन करना है, द ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है मस्ट बी कॉस्ट इफेक्टिव, बहुत महँगा नहीं होना चाहिए, ठीक ठीक होना चाहिए, and should reach out a wide cross section of common people, और ऐसा होना चाहिए कि वो कॉमन पीपल के हद में हो, बजट में हो। But in the current state of health scenario, but आज की अगर हम बात करें, we see the random use of multiple costly drug, एक साथ ढेर सारे ड्रग लिख देते हैं डॉक्टर, है ना, ये सब बातें हमने करी हैं। विच ऑफन होवर्स, होवर मतलब मंडराना, on the border of being irrational and mostly unnecessary, unnecessarily costly. तो इसके चक्कर में क्या पेशेंट के ऊपर एक खतरा मंडरा रहा है कि इरेशनल ड्रग का इस्तेमाल हो रहा है उसके साथ, और ज्यादातर अननेसेसरली जो दवाएँ काम की नहीं है और वही सब मिलकर क्या हो जा रहा है, उसकी कॉस्ट बढ़ जा रही है, है ना, ये सब बातें हमने करी है। अब ऐसा जो हो रहा है, ये जो इरेशनल काम हो रहा है, इसेंशियल ड्रग नहीं दी जा रही है, क्यों हो रहा है? This is due to the various reason, the foremost factor being the biased concept. Biased मतलब भेदभाव वाला कॉन्सेप्ट। क्या भेदभाव है? फिजिशियंस एंड एग्रेसिव एडवर्टाइजमेंट, मतलब फिजिशियन क्या होता है, जैसे मैन्युफैक्चरर होते हैं भाई, कहते हैं तुम ऐसा कर दो, या इसके बारे में डिस्कस किया था कि होता कुछ है और जो मैन्युफैक्चरर है दिखा कुछ और रहे हैं। तो क्या है, बायस्ड कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट पलट दिया गया, एक गलत कॉन्सेप्ट की आड़ में आप अपना दवाइयों को बेच रहे हैं। एंड एग्रेसिव एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट इतना करवा रहे हैं, इतनी पॉपुलर हस्तियों के द्वारा करवाया जा रहा है कि आदमी कह रहा है यार ये होगा ही होगा, बढ़िया होगा, लाओ खाते हैं इसे पीते हैं। वहाँ लिख दिया डॉक्टर ने, वहाँ आ रहा है कि आजकल देखा एड में आ रहा है अगर आप लगातार तीस दिन तक खाएँगे या पचास दिन तक खाएँगे, अब वो तीस से पचास दिन का लेके आ जाता है एड, एड देख देख के आदमी। अब वो क्या हो रहा है, फायदा भले ना हुआ, नुकसान कर जाती चीजें। तो एग्रेसिव एड, एग्रेसिव मतलब बहुत ज्यादा बार बार प्रचार हो रहा है, तो आदमी दिमाग छप जाता है यार होगा कुछ ना कुछ तो फायदा होगा। बाय फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर, ये प्रचार कौन कर कौन रहा है, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स कर रहे हैं, with an objective of reaping whopping profit.
होपिंग प्रॉफिट, ठीक है ना, बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमाने के चक्कर में ऐसा वो लोग कर रहे हैं। All this can be eliminated if the state government, ये सब हटाया जा सकता है अगर state government maintain an essential drug list, वो एक एसेंशियल ड्रग लिस्ट बना दे जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं फार्माकोलॉजी में, एंड इन्फोर्सेस, और कायदा मतलब ताकत है ना, बलपूर्वक, upon the hospitals and physician to stringently strictly follow the same, लागू करे ताकत से, है ना, एकदम कोई कोई चीज इसमें, अ, किसी भी टाइप की रियायत बर्दाश्त नहीं होगी, और हॉस्पिटल और फिजिशियन को स्ट्रिक्टली बोल दे कि फॉलो करो अन्यथा तुम्हारे ऊपर एक्शन लिया जाएगा। Rational drug are those which are accepted world wide and are included in, rational drug क्या होती है जो पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट करी है और standard text book of medicine and pharmacology में उनका जिक्र है। Essential drugs are those drugs selected by each country based on the health need of its people, है ना, हर कंट्री में थोड़े से हेल्थ के इश्यूज अलग टाइप के रहते हैं, किस कंट्री में किस टाइप का हेल्थ इशू चल रहा है उसके हिसाब से वो लोग अपने एसेंशियल ड्रग लिस्ट बना लेते हैं। And the morbidity pattern prevalent there, वहाँ पे किस रोग से लोग ज्यादा मर रहे हैं उस हिसाब से वो ड्रग क्या, क्या बन जाएगी, एसेंशियल हो जाएगी, ठीक है। एसेंशियल ड्रग को भी हम लोगों ने डिस्कस किया है फार्माकोलॉजी में। Essential drug must be safe, economic and it must be therapeutically effective, have proven scientific value and must be rational. देखो वही सारी बातें हैं यहाँ पर घूम फिर के जो आ रही हैं। Propagating the concept of essential drug and rational use of drug, क्यों ऐसा होना चाहिए उसके रीजन है यहाँ पर। एक, हॉस्पिटल फार्मेसी ये काम कर सकती है या हॉस्पिटल फार्मासिस्ट ये वाला काम कर सकता है। नेक्स्ट आता है the essential drug list if present in a country can assure rational use of drug. अगर एसेंशियल ड्रग लिस्ट मौजूद होगी, ठीक है, वो एश्योर करती है, सुनिश्चित करती है रैशनल यूज ऑफ ड्रग। अब ड्रग का यूज रैशनल होगा by limiting use of irrational and hazardous drug. अब एसेंशियल ड्रग की लिस्ट है तो अनवांटेड ड्रग्स हट गए हैं तो यूज ड्रग का यूज रैशनल हो जाएगा and decrease the risk of iatrogenic disease. Iatrogenic disease क्या होती है, जो दवाइयों से बन जाती है, पहले नहीं थी लेकिन दवाई खाने की वजह से बन गई है। And also improve chance of monitoring adverse drug reaction. अब ठीक है, रैशनल यूज करोगे, एक दवाई देते हो, दो दवाई देते हो, तो हमें एडवर्स ड्रग रिएक्शन को नोट करना भी आसान होगा कि किस दवाई की वजह से हो रहा है किसी पेशेंट के अंदर, ठीक है ना। तो ये सारी बातें कहीं ना कहीं हम पीछे पढ़ चुके हैं फार्माकोलॉजी में, जो स्टार्टिंग के जनरल के चैप्टर पढ़े थे हम लोगों ने, उसमें सारी बातें थी यहाँ पे। Rational use of drug make imperative to draw up priorities to meet the most urgent needs of people. ठीक है, कह रहा है रैशनल यूज करोगे तो जो प्रायोरिटी पर है ना, जो, अ, प्रायोरिटी ड्रग है वो ज्यादा से ज्यादा हम लोग क्या करेंगे, इस्तेमाल में रहेंगे for essential health care. It also facilitates streamlining of production, storage, distribution of drug due to a smaller number. ठीक है, अब ड्रग की क्वांटिटी कम रह गई है, खास खास ड्रग ही इस्तेमाल करनी है तो उनका स्टोरेज करना, प्रोडक्शन करना, डिस्ट्रीब्यूशन करना, वो सब क्या हो जाता है, आसान हो जाएगा due to smaller number of drug involve. Okay, the concept of rational use of drugs can start from listing only rational formulation.
ठीक है ना। हमें फॉर्मुलेशन कैसा होना चाहिए, रैशनल होना चाहिए in the hospital formulary. Hospital की खुद की भी एक फॉर्मुलरी होती है, ठीक है, and making available in the country only rational drugs formulations. तो ले दे के बात वही आ गई यहाँ पर। यहाँ पर अगर हम पूरी बात करें तो यहाँ पर एसेंशियल ड्रग्स और रैशनल ड्रग्स की बातें हुई हैं, जिसको हम लोगों ने फॉर्मूला, आ, क्या कहते हैं, फार्माकोलॉजी में काफी अच्छे से पढ़ाई कर रखा है। तो वही सब बातें यहाँ पर दो तीन लाइन है, फिर कह रहा हूँ वैसे एक दो तीन चार पाँच छह सात सात आठ पॉइंट मैंने लिख दिए इसके अंदर। तो इसके अंदर कुछ नहीं है, तो मैं बस बता देना एक बार यहाँ पर कि एसेंशियल रैशनल ड्रग क्या होते हैं और किस तरीके से फार्मासिस्ट की हेल्प की वजह से वो क्या करेगा, इंप्रूव कर सकता है और एसेंशियल ड्रग और रैशनल यूज ऑफ ड्रग को आ, लागू कर सकता है, ला सकता है कि हॉस्पिटल में यही इन्हीं दवाइयों का इस्तेमाल हो। क्लियर है? तो इसमें फिर कह रहा हूं मैं सारे पॉइंट याद करके लिखने की जरूरत नहीं है, कुछ खास लाइन है, कुछ खास पॉइंट वो बाकी काट दोगे यहां से, ठीक है ना। आगे आते हैं बल्क कंपाउंडिंग एंड डिस्पेंसिंग। यहां पर क्या हो रहा है, there are lot of common product which are being purchased by the hospital authority. बहुत सारे कॉमन प्रोडक्ट होते हैं जो हॉस्पिटल की अथॉरिटी परचेज करती है from the market at high price, बहुत हाई प्राइस पे, which the pharmacist can easily prepare in the pharmacy at extremely low cost. Pharmacist जो होता है उसको बहुत ही कम प्राइस में हॉस्पिटल में खुद में बना सकता है। Example, preparing such formulation like carminative mixtures, lotions, ointment, disinfectant, ये सब तो सीख के आया होता है भाई अगला इंसान, तो ये सब तो हॉस्पिटल में बना लेगा वो तो, और बहुत सस्ता पड़ता है। Will involve in minimum investment by the pharmacy. अब फार्मेसी का जो यहाँ पे खर्चा होता है ना बहुत कम होता है। अब इससे होगा क्या, these cheap formulations can be supplied to the patient at low cost. अब जब सस्ते बने हैं तो पेशेंट को भी सस्ते पड़ेंगे, thus relieving the cost of medical care. इससे क्या होगा, मेडिकल केयर की कॉस्ट कम हो जाएगी फॉर कॉमन पीपल। तो देख लो आजकल के Scenario में किस तरीके से एक फार्मासिस्ट अपना रोल प्ले कर सकता है, हॉस्पिटल का pharmacist. This is because indigenous manufacturing, indigenous मतलब जो अपने खुद स्वदेशी, स्वदेशी मतलब हो गया जो हॉस्पिटल के अंदर खुद बना रहे हैं वो, at the pharmacy cut out the cost of fancy packaging. अब जो पैकेजिंग करके बाहर से आती है दवाइयां लेते हैं उनकी कॉस्ट होती है अच्छी खासी। Huge inventory levels eliminates cost of transport and different taxes. ठीक है, जो इन्वेंट्री लेवल होता है उसमें क्या होता है, बहुत सारा कॉस्ट वगैरह होता है, किसका, ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट लग जाता है दवाइयां जब लेके आते हैं, टैक्स होते हैं बहुत सारे, and so final product are cheaper. अब इसकी वजह से क्या हुआ, ये सब चीजें तो हट गई, यहां से खुद बना लिया अपना, तो हुआ क्या, ये प्रोडक्ट फाइनली मेरे पास क्या हो गया, सस्ता पड़ा मेरे को, मैं सस्ता ही क्या दे पाऊंगा, पेशेंट को दे दूंगा। The product prepared in house staff will also assure quality of drug dispense. यहां पर हमको क्वालिटी भी मिल जाती है। तो चाहो तो क्या कर सकते हो, यहाँ पे इसी आई लाइन जोड़नी है तुमको तो बताना पड़ेगा कि किस तरीके से उन्होंने रोल प्ले किया है और ये सारे कॉस्ट कम हो जाते हैं और सस्ता पड़ता है। ठीक है, तो ये सारे क्या है आज के Scenario में फार्मासिस्ट के रोल है। जो फिर बात वही चल रही है कि पुराना और आज का Scenario, चाहे वो डेवलप कंट्री का हो, ग्लोबल हो या अपनी खुद की कंट्री का हो, ये सब क्या है, आज के नए रोल आ गए हैं किसके, फार्मासिस्ट के और हॉस्पिटल फार्मेसी के। Shortening the hospitalisation timing, hospital में रुकने की टाइमिंग को शॉर्ट कर सकते हैं। कैसे? An effort of the health care team can significantly shorten the patient hospitalization time by implementing a well designed patient management. जो पूरी हेल्थ केयर टीम होगी ना, जिसमें फार्मेसी का रोल, फार्मासिस्ट का रोल मेन रहता है, ठीक है, वो क्या करेगा, एक well design patient management, patient को मैनेज करने का एक वेल डिजाइन एक थेरेपी मेंटेन की जाएगी, जिसकी वजह से पेशेंट 10 दिन के बजाय 7 दिन में, 5 दिन में ठीक होगा। Policy and implementing rational drug therapy, जब रैशनल ड्रग थेरेपी इस्तेमाल होगी तो ऑटोमेटिक क्या होगा, हॉस्पिटलाइजेशन का टाइम कम हो जाएगा। आगे आते हैं, reduction in span of hospital can also improve the efficiency of the hospital. जब पेशेंट कम रुकेगा, मान लो 100 बेड का एक हॉस्पिटल है, ठीक है, अब उसमें पांच पांच दस दिन के बजाय 5 दिन में रुक के एक पेशेंट जा रहा है, तो अगले पेशेंट को एडमिट होने का टाइम मिल जाएगा। अब मान लो पेशेंट, आ, हॉस्पिटल पूरा भरा हुआ है, तो नए पेशेंट को एडमिट होने में क्या होगी, दिक्कत होगी, लिया ही नहीं जाएगा उसको कि भैया बेड खाली नहीं है। तो क्या रहा है, हॉस्पिटल की क्षमता बढ़ जाएगी by providing treatment to a large number of ambulatory patient. Ambulatory मतलब जो आ रहे जा रहे हैं पर यूनिट टाइम, ठीक है ना। जब बेड खाली मिलेंगे, कम टाइम में पेशेंट ठीक होके जाएँगे, तो और ज्यादा से ज्यादा पेशेंट को क्या कर पाएगा, ट्रीट कर पाएँगे। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है propagating unbiased information to all professional of the health care team as well as the general public. अब यहाँ पे वही वाला कॉन्सेप्ट आ गया, अनबायस्ड मतलब बिना भेदभाव वाला इंफॉर्मेशन होना चाहिए। कोई इंफॉर्मेशन ऐसा ना हो कि कहीं पे प्रॉफिट छुपाओ या अपना लालच छुपाओ, ऐसा नहीं होना चाहिए। Physician often get confused by the biased information provided by the pharmaceutical manufacturer. ये वही वाला कॉन्सेप्ट आ गया हमारे पास जो पी ऊपर था। हम्म, हाँ, बल्क कंपाउंडिंग हो गया, और पीछे आ जाए कॉन्सेप्ट, ठीक है, इसी का ये थोड़ा सा मिलता हुआ कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। तो कह रहा है कि जो भी मैंने पहले बताई थी बात कि जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो कुछ दवाइयों को ज्यादा सेल करने के लिए कई बार क्या है, मिस इंटरप्रेट करते हैं, गलत वो तरीके से समझाते हैं, होता कुछ है उसका इफेक्ट कुछ और दिखाते हैं, है ना। ये चीज को हमने डिस्कस किया था किसमें, फार्माकोलॉजी में। Availability of unbiased information by physician may lead to more. अब कहां से मिलेगी इंफॉर्मेशन, ये फार्मासिस्ट देगा, ठीक है ना। तो कैसे देगा वो, तो कह रहा है availability of unbiased information by physician may lead to more prudent prescription. Prudent मतलब जिस पे भरोसा किया जाए, एंड कॉन्सिक्वेंट ड्रग यूज, जिसकी वजह से एक ड्रग का यूज भी अच्छा हो पाएगा। These unbiased source can be standard reference book, journals and other primary information sources. Obvious की बात है, तो डॉक्टर जो फिजिशियन होंगे उनको तो पढ़ने का टाइम है नहीं, कौन करेगा ये सारा काम, फार्मासिस्ट करेगा। Common people are also confuse by aggressive promotion. देखो वहां पे फिर वही वाली बात आ गई, एग्रेसिव प्रमोशनल प्रोपेगेंडा से जो होता है कॉमन पीपल क्या होते हैं, बहुत ज्यादा अफेक्ट होते हैं, वो सोचते हैं अरे यार इतना अच्छा ऐड आ रहा है तो, तो कुछ होगा होगा, वो उसको लेके आते हैं, ठीक है। और होता क्या है, हैविंग नो बेनिफिशियल, कई बार उसका कोई भी बेनिफिशियल इफेक्ट होता नहीं है दवाई का जो वो लेके आ गया है, और कुछ अट्रैक्टिव एडवर्टाइजमेंट को देख करके अब हो क्या रहा है, उसको नुकसान हो गया है। तो क्या कह रहा है, common people are also confused by aggressive promotional propaganda made by pharmaceutical companies. जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज क्या कर रही हैं, एक एड प्रचार कर रही हैं, ठीक है। Therefore sometime consumer become more interested in medicine having no beneficial और एट लीस्ट बेनिफिशियल इफेक्ट। ऐसी दवाइयां जिनका कोई असर नहीं होने वाला उसके ऊपर या कम असर होगा, उसके लिए वो अट्रैक्ट हो जाता है, ठीक है। किसको देख करके, एडवर्टाइजमेंट को देख करके। These products may often have some damaging effect on the health in the long run. अगर लंबे समय तक उसको खाया जाएगा तो डैमेजिंग इफेक्ट उसके आते हैं। बात समझ में आ रही है? नेक्स्ट आते हैं हम लोग, सो द डिसेमिनेशन, डिसेमिनेशन मतलब जो प्रचार होना चाहिए of unbiased information may restrict people from such deleterious attitude और practices. The dissemination of unbiased, जो अनबायस्ड इंफॉर्मेशन का फैलाव होगा, डिसेमिनेशन होगा, प्रचार होगा, रेस्ट्रिक्ट करेगा, रोकेगा लोगों को फ्रॉम सच डेलिटेरियस, नुकसानदायक एटीट्यूड और प्रैक्टिस है। कौन सा नुकसानदायक एटीट्यूड और प्रैक्टिस है लोगों का कि एड देखा दवाई खरीद ली। ये जो एटीट्यूड है लोगों का, ये कब बदलेगा? अगर एक अच्छी इंफॉर्मेशन, अनबायस्ड इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन फैलाई जाए, समझाई जाए, तो उससे क्या है, लोग इससे बच पाएंगे। To serve this purpose and meaningful way, इस पर्पस को अच्छे से करने के लिए the setting up of drug information centre at hospital level manage manned by pharmacist, ठीक है, इसको करने के लिए फार्मासिस्ट के द्वारा ही एक ड्रग इंफॉर्मेशन सेंटर हॉस्पिटल में स्टेब्लिश होती है। इज बीइंग सजेस्टेड या सजेस्ट की जाती है कि ऐसा रखना चाहिए आपको, ताकि वहां से कोई भी फिजिशियन है या डॉक्टर, अ, पेशेंट है वो जाकर के अपनी इंफॉर्मेशन ले सकें। Presently number of drug information centre are doing a commendable job, a few of which are. काफी सारे ड्रग इंफॉर्मेशन सेंटर है जो काफी अच्छा काम कर रहे हैं, उनमें कुछ है हमारे पास। Community development, uh, medicinal unit CDMU Kolkata, Maharashtra state pharmacy council drug information centre, ठीक है, Karnataka state pharmacy council medicine information centre NIPER जिसे हम कहते हैं, ठीक है, Andhra Pradesh state com-, uh, pharmacy council, pharma information centre Chennai Tamil Nadu. ये सब क्या है, वो, अ, इंस्टीट्यूट है जहां पे ड्रग की पूरी अच्छी इंफॉर्मेशन है, अनबायस्ड इंफॉर्मेशन तुम्हें यहां पर मिलने वाली है। छठा पॉइंट आता है जहां पे हॉस्पिटल फार्मासिस्ट अपना रोल प्ले कर सकता है, adverse drug reaction. Drug react कर गया, अब क्या, physician in our country are always busy, हमारी कंट्री में फिजिशियन हमेशा बिजी है, and can not often afford much time for patient, वो पेशेंट को बहुत ज्यादा टाइम नहीं देते। Sometimes a patient need to get appointment to report a complaint after taking a medicine. कई बार क्या होता है, दवा ली, अब दिक्कत हो गई है, दो तीन दिन बाद वो फिर जाना है पेशेंट, अ, डॉक्टर से मिलने के लिए, फिर फीस देनी पड़ेगी।
Generally a patient choose not to report the same to avoid the cumbersome process of seeking an appointment. अब वो कहता है यार फिर जाओ वहां पे लाइन लगाओ, खड़े हो जाओ, कौन जाए दोबारा, तो रिपोर्ट ही नहीं कर रहा वो। In some cases physician also avoid ADR reporting anticipation that patient may get scared. ठीक है ना, अब कई बार जो फिजिशियन होता है वो कई बार खुद भी नहीं बताता है कि ऐसा हो सकता है, जिससे कि पेशेंट डर ना जाए, है ना। एडीआर रिपोर्टिंग इन एंटिसिपेशन, है ना, उससे संभावना होती है कि ऐसा हो सकता है, शायद वो नहीं बताता, बता देगा तो पेशेंट का यार नुकसान हो सकता है, वो डर में जीने लगेगा फिर। अब ये सारी समस्याएं आ गई हैं, कौन निपटेगा इनसे? फार्मासिस्ट निपटेंगे, ठीक है। Pharmacist being the most easily accessible, बहुत इजीली आप जा सकते हो फार्मासिस्ट के पास, ठीक है, डर भी नहीं लगता इंसान को, पेशेंट को डॉक्टर से मिलने में पेशेंट को डर भी लगता है कई बार, ठीक है। सबसे ज्यादा इजीली एक्सेसिबल मतलब इजीली जा सकते हो, ऐसा एक प्रोफेशन कोई है, ऐसा कोई प्रोफेशनल बंदा अगर कोई है तो वो है pharmacist. Can serve an important role in ADR monitoring, adverse drug reaction को मॉनिटर करने में ये सबसे अच्छा रोल प्ले करते हैं by acting as a link between the patient and the doctor. ये इन दोनों के बीच का लिंक बन जाता है। द रेगुलेटरी अथॉरिटीज, अब क्या है, उसको सारी बातें पता है, वो पेशेंट को समझा सकता है, कहीं एक आध जगह अगर फंसा अगर तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लेगा। प्रेजेंटली एन इफेक्टिव फार्माकोविजिलेंस, इसको भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं फार्माकोलॉजी में। सिस्टम फार्माकोविजिलेंस देखरेख करेगी, सिस्टम डेवलप किया जा चुका है, एस्टेब्लिश किया चुका है इंडिया में। Two zonal centre have been established at Mumbai and Delhi. Five regional centres were established at Kolkata, Mumbai, Nagpur, New Delhi and Pondicherry. 24 peripheral centers now operating from different medical colleges और pharmacy colleges throughout the country. Adverse drug reaction देखो कितना खतरनाक है, कितना जरूरी है, खतरनाक नहीं कहना चाहिए, इसकी वजह से सारे सेंटर्स डेवलप किए गए हैं कि कोई भी आता है तो तुरंत रिपोर्ट की जाए। The National Pharmacovigilance Programme encourage the reporting of all the suspected adverse reaction to drugs and other medicinal substances including herbal, traditional और अल्टरनेटिव रेमेडीज। चाहे वो किसी भी उससे हो, चाहे हर्बल हो, एलोपैथिक हो या कोई और पद्धति का हो, उसको आपको रिपोर्ट करना है, ठीक है ना। ये नेशनल प्रोग्राम है, ये इंकरेज करता है, बोलता है किसी भी चीज को लेकर अगर साइड इफेक्ट दिख रहा है तो तुरंत हमको बताएं। और National Pharmacovigilance Advisory Committee has been formed to oversee the performance of various zonal. एक और कमेटी बनाई गई एनपीएसी, ये क्या कर रही है, नजर रखी हुई है जोनल और रीजनल और पेरिफेरल सेंटर जो ऊपर हम सेंटर गिना है उनके ऊपर नजर रखी हुई है कि ये सही काम कर रहे हैं। Recommended possible regulatory measures based on data received from different centers, ठीक है। Pharmacist can report any adverse drug reaction detected in the center mentioned above. Pharmacist directly ADR को रिपोर्ट कर सकता है, जितने सेंटर पर बताए गए वहां डायरेक्ट रिपोर्ट कर सकता है। Apart from this, WHO has a reporting center at Uppsala, Sweden. Sweden में WHO का रिपोर्टिंग सेंटर है। Pharmacist can report any ADR online to this center. वो डायरेक्टली अगर उसको लगता है कि हाँ ये हार्मफुल है, दवाई मार्केट से हटनी चाहिए, वो डायरेक्ट WHO को यहाँ पर रिपोर्ट कर सकता है। क्लियर है? तो देख सकते हो कि किस तरीके से फार्मासिस्ट का रोल आज के सिनेरियो में ग्लोबली और नेशनली इंपॉर्टेंट है। तो कंक्लूजन हमारे पास क्या निकल के आता है, hence there would be paradigm shift. Paradigm मतलब एकदम जबरदस्त, From the classical role of the pharmacist, classical role क्या था? दवाइयों को देना और डिस्पेंस करना। Playing presently in our country, ठीक है ना, हमारी कंट्री में जो रोल है उसका जबरदस्त तरीके से शिफ्ट हो गया है, पुराने रोल से हट गया काफी सारा role. Pharmacist should prepare themselves to play the new role. Pharmacist को अपने आप को प्रिपेयर करना है इस नए रोल के लिए, यानी कि आप लोग जब लेक्चर देख रहे हो तो समझ लो कि आप लोगों का एक नया रोल यहां पर आने वाला है। Policy maker should modify the course, policy maker को कोर्स को मॉडिफाई करना चाहिए करिकुलम को, to make future pharmacist more equipped with modern concept, ताकि जो फ्यूचर के फार्मासिस्ट हैं वो आज के कॉन्सेप्ट से लेस हो सके, आज के कॉन्सेप्ट से एकदम एकदम कहते हैं ना कि एकदम फिट हो सके। वर्किंग फार्मासिस्ट शुड अपडेट, और जो फार्मासिस्ट वर्किंग है उनको अपडेट किया जाए, उनकी नॉलेज को थ्रू कंटिन्यूस एजुकेशन, उनको लगातार एजुकेट किया जाए, ठीक है ना, एजुकेट करने के तरीके ईजाद किए जाए, जिससे कि जो क-, अभी प्रेजेंट टाइम के फार्मासिस्ट है वो भी अपने आप को नए सिनेरियो के हिसाब से ढाल सकें। बात समझ में आई? तो ये था हमारे पास डेफिनेशन और क्या कहते हैं <clears throat> उसका जो आज का सिनेरियो की बातें जो हम लोगों ने करी है यहाँ पर, ठीक है। तो अब बात समझ में आ गई होगी हॉस्पिटल फार्मेसी किस तरह से कम्युनिटी फार्मेसी से अलग है, ठीक है, क्या scope है इसका। तो इसको अब यहाँ पर एक जनरल बात अगर दिमाग में सेट कर लोगे तो कहीं ना कहीं चीजें तुम देखोगे, अगर फार्माकोलॉजी वाली चीजें मेरे वाले लेक्चर पढ़ रखे हैं तो यहाँ सारी चीजें बहुत आसान लगेंगी, ठीक है। तो कुछ चीजों को अपने दिमाग से भी इस्तेमाल करके चीजों को लिखने की कोशिश करो, ठीक है। कोई तीन चार लाइन का पैरा लंबा लग रहा है तो छांट करके दो या तीन लाइन में कन्वर्ट कर लो, जो मैं हमेशा कहता हूं, ठीक है। बिल्कुल ही एकदम ऐसा नहीं पड़ जाना कि जो लिख दिया उसके पीछे रट के पड़ जाओ पीछे, ठीक है। यहाँ चीजें काफी सारी समझाने वाली होती हैं और उनसे लाइनें छांट करके तुम छोटा छोटा भी कर सकते हो। क्लियर है ये बातें? तो क्या करना है, रिवाइज करना है और लर्न करना है। Okay, all the best.